Hello friends, welcome to EmpiarTech. पिछले दो वीडियो डेमोन्स्ट्रेशन में हमने storage pool में सिंपल और mirror layout storage space create करना सीखा। इस वीडियो में हम windows server 2016 में Parity storage space क्रिएट करना सीखेंगे। Parity storage space layout stripe set with distributed parity type का STORAGE SPACE है, जो बिल्कुल रेड 5 जैसा है। इस टाइप के storage space लेआउट में जो आपका डेटा है वो स्ट्राइप होता है और साथ में ही पैरिटी जनरेट होती है, और जो पैरिटी की इंफॉर्मेशन है वो रैंडमली जो डिस्क आपने सिलेक्ट की हुई है उसमें राइट होती है। यानी कि अगर उनमें से कोई भी एक हार्ड डिस्क क्रैश होती है फिर भी आपको आपका डेटा मिल जाएगा। यानी कि जो Parity storage space लेआउट है वो हमें सेम फीचर प्रोवाइड करता है जो फीचर हमें अवेलेबल होते हैं रेड 5 के अंदर। storage pool के अंदर Parity storage space लेआउट की वर्चुअल डिस्क क्रिएट करने के लिए आपके storage pool में मिनिमम 3 हार्ड डिस्क का होना जरूरी है। जैसे आपने पिछले वीडियो डेमोन्स्ट्रेशन में देखा था कि हमारे storage pool के अंदर हमने दो ही हार्ड डिस्क ऐड की हुई है, और यहाँ पर अगर मैं नई वर्चुअल डिस्क क्रिएट करने के लिए जाता हूं, नाम दे देता हूं डिस्क 3, क्लिक करता है नेक्स्ट पे, नेक्स्ट अगेन, और अगर मैं यहां से सिलेक्ट करता हूं पैरिटी स्टोरेज लेआउट और क्लिक करने के लिए जाता हूं नेक्स्ट पे, तो हमें यहां पर एक एरर मिल रही है जो हमें बता रही है कि आपके storage pool में इनफ फिजिकल डिस्क नहीं है जो सपोर्ट करे पैरिटी लेआउट को। यानी कि आपके storage pool में अगर आपको पैरिटी स्टोरेज लेआउट क्रिएट करना है तो वहां पर मिनिमम 3 हार्ड डिस्क का होना जरूरी है। सो हम हमारे storage pool के अंदर एक और हार्ड डिस्क ऐड कर देते हैं। बाद में हम यहाँ पर पैरिटी स्टोरेज लेआउट क्रिएट करेंगे। उसके लिए मैं सिलेक्ट करता हूँ पूल 1, राइट क्लिक करता हूँ उस पर और यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ ऐड फिजिकल डिस्क। सिलेक्ट कर लेते हैं डिस्क और क्लिक करते हैं ओके बटन पे। ओके, डिस्क सक्सेसफुली ऐड हो चुकी है। अब आपको यहाँ पर storage pool के अंदर टोटल 3 हार्ड डिस्क देखने मिल रही है और जो कैपेसिटी है वो भी इंक्रीज हो चुकी है, जो हमें अब बता रही है 298 जीबी। अब हम इस storage pool के अंदर parity storage space layout create कर सकते हैं। सो राइट क्लिक करता हूं पूल पे और यहां से सिलेक्ट करता हूं न्यू वर्चुअल डिस्क। सिलेक्ट कर लेते हैं हमारा storage pool जो है पूल 1, क्लिक करते हैं ओके बटन पे। बिफोर यू बिगिन स्क्रीन के ऊपर मैं क्लिक करता हूं नेक्स्ट बटन पे। यहां पर हमें स्पेसिफाई करना है वर्चुअल डिस्क का नाम, जो मैं दे देता हूं वर्चुअल डिस्क 3। क्लिक करते हैं नेक्स्ट के ऊपर, क्लिक करते हैं नेक्स्ट पे। यहां से सिलेक्ट कर लेते हैं पैरिटी लेआउट और यहां पर से आप डिस्क्रिप्शन पढ़ सकते हो, जिसे यहां पर बताया जा रहा है डेटा और पैरिटी की इंफॉर्मेशन फिजिकल डिस्क के अंदर स्ट्राइप होके स्टोर होगी। क्लिक करते हैं नेक्स्ट पे।
सिलेक्ट कर लेता हूँ थिन प्रोविजनिंग, अगेन क्लिक करता हूँ नेक्स्ट पे, यहाँ से साइज स्पेसिफाई कर देता हूँ थर्टी जीबी, क्लिक करते हैं नेक्स्ट बटन पे और क्लिक करता हूँ क्रिएट बटन पे। ओके, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं वर्चुअल डिस्क सक्सेसफुली क्रिएट हो चुकी है। क्लिक करता हूँ क्लोज पे और हमें यहाँ पर मिल रहा है वर्चुअल डिस्क थ्री, जिसका लेआउट आप यहाँ से देख सकते हैं वो है पैरिटी लेआउट। उसके अंदर हमने अभी तक कोई वॉल्यूम क्रिएट नहीं किया है तो हम एक वॉल्यूम क्रिएट कर देते हैं। उसके लिए मैं राइट क्लिक करता हूँ वर्चुअल डिस्क थ्री के ऊपर और यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ न्यू वॉल्यूम। क्लिक करते हैं नेक्स्ट पे और यहाँ से हम सिलेक्ट कर लेते हैं डिस्क जो है हमारा वर्चुअल डिस्क थ्री, जिसका स्टोरेज लेआउट हमने सिलेक्ट किया है पैरिटी। क्लिक करते हैं नेक्स्ट पे। साइज हम यूज कर रहे हैं ट्वेंटी नाइन पॉइंट नाइन जीबी, जो मैक्सिमम अवेलेबल स्पेस है उस वर्चुअल डिस्क की। ड्राइव लेटर में यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ पी फॉर पैरिटी, क्लिक करते हैं नेक्स्ट पे और फाइल सिस्टम में यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ आर ई एफ एस, जिसकी हेल्प से हम इस पार्टीशन को फॉर्मेट करना चाहते हैं। क्लिक करते हैं नेक्स्ट पे और अब मैं क्लिक करता हूँ क्रिएट पे। ओके, पार्टीशन सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। क्लिक करते हैं क्लोज पे और ओपन कर लेता हूँ फाइल एक्सप्लोरर। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि हमें यहाँ पर एक पार्टीशन मिल रहा है जिसका ड्राइव लेटर है पी, जिसे हमने क्रिएट किया है parity storage space लेआउट के अंदर। सो इस तरह से आप Windows Server 2016 के अंदर storage pool क्रिएट कर सकते हैं और storage pool के अंदर आप सिंपल मिरर या फिर parity storage space लेआउट की वर्चुअल डिस्क क्रिएट कर सकते हैं। इस वीडियो डेमोन्स्ट्रेशन के लिए इतना ही। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो इस वीडियोस को लाइक करना ना भूलें और मेरे लेटेस्ट यूट्यूब वीडियोस की इंफॉर्मेशन के लिए EmpiarTech चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.